नमस्ते फ्रेंड्स वेलकम टू दाकार चैनल और आज हमाएं एक इंडियन हैच बैक के सामने जिसका नाम है रेनो कुईड 2015 ने लॉंच हुई थी और यह आप 2019 का फर्स्ट जनरेशन फेसलिफ्ट वैरियंट देख रहे हैं सिर्फ पेट्रोल में आती है रेंज सुरू होती है 3,20,000 से टॉप मोडल की मतल है 5,50,000 रुपीच और यह आप रेनो कुईड का बेस मोडल देख रहे हैं जो तक्रिबन 3,70,000 रुपए का है 5 सीटर है रेनो कुईड हम इसे स्मॉल फैमिली कार भी बोल सकते हैं जिसमें आराम से 5 लोग बैठ कर यात्तरा कर सकते हैं इंडियन मार्केट के लिए ही बनाई है रेनो ने यह कुईड ग्लोबल एनकैप ने थाइप में से 0 स्टार्ट दिये है कुईड को काफी सांदार और स्टाइलिस फ्रन्ट प्रोफाइल है रेनो कुईड का रेनो कुईड का फ्रन्ट लुक एस्सूबी से इंस्पायर है यह आप रेनो कुईड फेसलिफ वैरियंट देख रहे हैं यह आप वाइड कलर देख रहे हैं ब्लू, रेड, बॉरंजे का भी आप्सन है रेनो कुईड में इंडिया और ब्राजील में असेम्बली होती है रेनो कुईड की और यह है सूबी लाइड जैसे बड़े हैड लैम्प और यह है सिल्वर स्ट्रिक एलेड डी डी आरेल इंडिकेटर से साथ काफि सांदार और इंडिकेटर और हैड लैम्प है और यह है फ्रंट रेडियेटर ग्रिल और यह है रेनो का लोगू फ्रंट से क्रोस ओबर स्ट्रिक जैसा लुक है रेनो कुईड का दो साल के लिए कॉरिजन प्रोटेक्शन केलती है रेनो कुईड में फिरी रोड साइड असिस्टन्स के साथ चार साल या एक लाग किलोमेटर की वैरेंटी देती है रेनो कुईड पर और यहां बॉनट पर भी डिजाइन है यहां आगे आपको सिंगल वाइपर्स मिलेगा और यह है साइड इंडिकेटर आयर स्कूपर्स एड बॉडी ग्लैडिंग है क्रैस प्रोटेक्शन के लिए और यह है एंटीना इसके टॉप मोडल में फ्रिल्स आएगी काफी फ्लेन रूफ है लेनो कुईड की मैनुली अरजस्टेवल आउटसाइड मिरर्स हैं और यह है थार्टीन इंच के स्टील विल्स 14 इंच के वलक़ोनों ग्रे मेसकुलर मल्टी स्पोक अलए विल्स का भी ऑयप्सन है रेडियल टूबलेस टायर सेहएं आगे डिस्क के ड्रम ब्रिंगे टॉप मोडल में रेडियल टूबलेस टायर सेहएं आप ओलो कंपनी के टायर मिलेंगे आपको इसके अंदर वेल के बीच में भी आपको रेनो का लोगो देखने हो मिल जाता है यहाँ बर डोर प्रोट्रेक्टिव साइड बोडी ग्लैडिंग है रेनो में यह साइड बोडी ग्लैडिंग देख रहे हैं आप 3.7 मीटर लेंथ है 1.5 मीटर हाइट है 184 mm ग्राउंड के लेरंस है और लगभग 700 kg कर्ब वेट है नो कोईड का सेफटी केंडर, टू एयर बैग, ABS, EVD, रिवर फार्टिंग सेंसर्स और कामरा, इंजन इमोबलाइजर, फ्रेंट सीड वेल्ट, रिमाइंडर, ओबर स्पीड अलर्ट, रियर डोर चाइड लोक, रिमोट की ले सेंट्री और सेंटर लोकिंग मिलेगी रेनो कोईड में और ऐसा दिखता है रेनो कोईड का रियर फोरफाइल, काफी स्टाइलिस और सांदार फोरफाइल है रेनो कोईड का, अंदर टायर को उपर आपको बील आर्क ग्लैडिंग लेगी, राइड इंडिकेटर भी है, और यह है रियर टेल लैंप, यह मल्टिफोकल्ट टेल हैं, और यह है रियर रिफ्लेक्टर्स, यह रियर रिफ्लेक्टर देख रहे हैं आप, और यह है रेनो की वैचिंग, और यह कुईड का लोगो, कुईड वैचिंग, रेनो, निसान, मिर्स्विक के, ओमन मेडवल फैमली, सी एम एफ, ए फ्लेटफर्म पर बनी है, कुईड, जिस पर, ट्राइबर और डट्सन रेडिगो भी बनी है, यह हाई माउंट स्टॉप लैंप, आईए बूट ओपन करते हैं, और यहाँ मिलेगी आपको 279 लीटर की बूट स्पेस, सीट फोल्ड करने पर, 620 लीटर की बूट स्पेस बन जाएगी, और यह है टूल किट, और यहाँ उपर अर्ज़स्ट होगी स्ट्रे, और यह कार्पेट उठाएगे, तो यहाँ नीचे आपको यह स्पेर बिल मिल जाता है, यह स्टिल्ट स्पेर बिल, चलिए बूट कुलोस कर देते हैं, और यहाँ नीचे मिल जाता है, आपको यह स्टिल्ट पाइप, यह स्टिल्ट पाइप, और यह आप पीछे रियर सस्पेंशन देख रहे हैं, आगे लोवर ट्रांसफर लिंक के साथ, मैक पर्शन इस्टर सस्पेंशन, पीछे कॉइल स्प्रिंग के साथ, पुिष्ट बीम सस्पेंशन मिलेंगे, रेनो कोईड में, आइए ब ड्राइवर साथ, पैसेंजर साइड डॉर ओपन करके देखते हैं, और ऐसा दिखता है पैसेंजर साइड डॉर, डॉर्स पर आपको ब्लैक कलर का इंटीरियर मिल जाता है, आपको कुछ स्पेस मिल जाती है, और यह है डॉर हैंडल, डॉर लोक अनलोक करने का बटन, यह है मैनुवल विंडो की कंट्रोल्स, और यह साथ दिखता है डॉर, और कुछ ऐसी दिखती है पैसेंजर साइड सीट, ब्लैक फैबरिक का पॉल्स ट्री यह सीट पर, और यह है ब्लैक फैबरी का पॉल्स्ट्री सिंपल प्लेन रूफ मिलेगी आपको रेनो कुईड में इसको उपर दो हेड्रेस्ट मिलेंगे और यह है हैंडल बार रूफ में लाइट नहीं मिलेगी आपको और ऐसा दिखता है डैस्बोर्ड गलोसी ब्लैक हाइलाइट में डैस्बोर्ड है और यह थ्री स्थेरिंग बील मिलेगा इसमें आपको और डैस्बोर्ड पर आपको क्विट का लोगों मिल जाता है और यहां सीट के पीछे पॉकेट्स नहीं मिलेंगी आपको बिलेंगी कि शेट के पीछे पॉकेट्स नहीं मिलेंगी कि अ कि अ कि अ कि आ ये ड्राइवर साइट डॉर ओपन करके देखते हैं अ ऐसा दिखता है ड्राइवर साइट डॉर डॉर पर आपको हैंडल बार और काफी स्पेस मिल जाती है ये कुछ स्पेस है डॉर पर ये हैंडल डॉर है यहाँ पर आपको काफी स्पेस मिल जाती है फाइल पेपर या बोटल होल्टर बोटल रखने के लिए और ऐसे दिखते है आगी दोनों सीट्स काफी सांदार सीट्स हैं लाइफ फैब्रिक अपॉल्ष्ट्री है सीट्स पर सीट्स पर आपको वाइट स्टीचिंग मिलेगी यह है फ्यूल लेड और बॉननट खुलने का लीवर और यहां से भरेंगे पैट्रोल और यह है परफॉरेटिड लेडर में स्पोर्टी स्टील स्टेरिंग वील और यह है पैडल्स और यह है बॉननट खुलने का लीवर और यह है लाइट के कंट्रोल्स यह लाइट के कंट्रोल्स हैं और यहां आपको टिकेट स्टिप मिल जाती है और यह है स्टाइलिस सांदार इस इवेंट्स ड्रैवर सीट मैनुवली अड्रिजस्टेबल मिलेगी नोकोईड में और यह है मैनुवल हैंडवरेक और यहां handbrake के आगे भी आपको काफी space मिल जाती है इसमें और यह है 5-speed manual transmission floor console mounted EGR 5-speed manual automatic transmission भी option है और यहां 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 के काफी space है mobile phone या charger रखने के लिए और यहां मिल जाता है आपको 12B का charging port और यह है manual AC heater के साथ यहां उपर आपको door lock unlock करने का button hazard light के buttons और भी कुछ controls मिल जाते हैं यहां आपको थोड़ी बहुत space मिल जाती है dashboard पर और यह है glow box यहां भी आपको space मिल जाती है काफी जरूरत हिसाब से glow box ठीक है और यह है AC passenger side AC और यह quit का logo dashboard पर सांदार glow or finish में AC vents हैं और यह है passenger side sunrider और यह है day night rear view mirror पर reading light और यह driver side sunrider चली कार कॉन कर लेते हैं और ऐसा दिखता है instrument cluster led digital instrument cluster है तो दिखाएगा rpm meter speedometer gear shift indicator average range outside temperature trip meter और भी कई warning lights जैसे fuel level rpm meter हो गया रहा दिखाएगा यह काफी सांदार instrument cluster है digital display के साथ fuel level और भी कई सारी warning जैसे seed weld tree winder दिखाएगा यह instrument का लस्तर और यह है three spoke steering wheel यह three spoke power steering wheel है perforated leather में sporty steering wheel मिलेगा और यह steering wheel के बीच में reno का logo है पाफी स्टाइलिस और सांदार steering wheel मिलेगा आपको और यह वाइपर से controls और यह light की controls यह है infotainment system सपोर्ट गरेगा FM radio aux usb pen drive डिजिटल डिस्पले में infotainment system है टॉप model में touch screen entertainment आएगा आपर आपको mute, tell lamp, scan, source की buttons मिल जाते हैं और यह उपर दो इस events मिल जाते हैं आपको इसमें आता है 860 inline, 3 cylinder, DOHC, smart control, efficiency, tech, petrol engine 33 horsepower है, 72 nm torque है 25 का average मिलेगा, 28 liter fuel tank से तो कैसी लगी आपको Renault quid हमें comments में ज़रूर बताइएगा और अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगती है तो चैनल ज़रू सब्सक्राइब कीजेगा Thank you friends Thank you